हेलो एवरीवन, आप सबका जे ए ऑनलाइन engineering एकेडमी में आप सबका स्वागत है। तो आज से हम अपने यूट्यूब चैनल पे जो है एक नए कोर्स की या नए एग्ज़ाम की शुरुआत कर रहे हैं और जो एग्ज़ाम है वो DRDO का आपका जो ceptam का जो एग्ज़ाम है उसकी PREPARATION हम जो है आपको करवाएंगे और उसमें सबसे पहले TIER-1 का हम PREPARATION कराएंगे और जो TIER-2 में जो आपका जो डिसिप्लिन है उसमें mechanical engineering का जो है हम उसमें जो है PREPARATION कराएंगे TIER-2 के अंदर। लेकिन TIER-1 जो है वो सभी engineering students के लिए जो है कॉमन है, जिसमें कि आपका नॉन टेक्निकल पेपर होता है। तो उसकी PREPARATION जो है हम अपने चैनल पे जो है आज से स्टार्ट कर रहे हैं। तो आप सभी जो है जे ऑनलाइन engineering अकेडमी को ज्वाइन कर सकते हैं और फ्री में जो है यहाँ पर अपने एग्ज़ाम की जो PREPARATION कर सकते हैं। तो जो भी students जो हैं आपका ceptam का जो है आपका ceptam 10 का TIER-1 का एग्ज़ाम का PREPARATION कर रहे हैं, ऑल ब्रांचेस के लिए TIER-1 का पेपर कॉमन रहता है, बस उसमें सेट रहते हैं तो सेट में जो क्वेश्चंस आगे पीछे होते हैं, कुछ क्वेश्चन जिसमें जो ऐड होते हैं, अदरवाइज मैक्सिमम पेपर जो है TIER-1 का वो जो है सेम रहता है। तो TIER-1 की PREPARATION हम आज से स्टार्ट कर रहे हैं। तो आप सभी engineering student से हम कहना चाहेंगे कि सभी जो है हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब करें और फ्री में जो है यहाँ से जो है अपने TIER-1 के एग्ज़ाम की जो PREPARATION आप सब जो है कर सकते हैं। तो DRDO का ceptam 10 TIER-1 की एग्ज़ाम की PREPARATION आज से हमारे चैनल पे स्टार्ट हो रहा है, तो सभी इसको ज्वाइन करें और अपनी PREPARATION को जो है और बेटर करें। ओके, तो आज से जो है हम अपने चैनल पे drdo ceptam 10 का जो है PREPARATION स्टार्ट कर रहे हैं। Okay, thank you. Okay everyone, आप सभी का जो है हमारे जे ऑनलाइन engineering अकेडमी में आप सभी का स्वागत है। और आज हम आपका जो TIER-1 DRDO ceptam 10 का जो TIER-1 का जो एग्ज़ाम है उसकी हम PREPARATION स्टार्ट कर रहे हैं अपने अकेडमी में। तो आप सभी जो है मतलब आ, आप इसको ज्वाइन करें और स्टार्ट करते हैं आज का हम आ, अपना पहला सेशन। तो फर्स्ट सेशन में जो है हम जो TIER-1 में जो प्रीवियस ईयर्स में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं पहले हम उनको प्रिपेयर करेंगे और उसके बाद जो है हम इसमें एडिशनल क्वेश्चंस को भी लेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। हालांकि जो TIER-1 में जो आपका नॉन टेक्निकल क्वेश्चंस रहते हैं उसमें कहीं से कुछ भी पूछा जा सकता है। तो हम सबसे पहले प्रीवियस ईयर्स में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं नॉन टेक्निकल उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो मैं ले रहा हूँ बहुत सिंपल क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन जो आपका है।
What is the speed of the light. तो पहला क्वेश्चन जो मैंने लिया है बहुत सिंपल क्वेश्चन है आपका, what is the speed of the light. जो लाइट है उसकी जो स्पीड है वो कितनी होती है। तो उसकी स्पीड की अगर हम बात करें तो आप लोगों ने टेंथ में ही पढ़ा होगा, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। तो जो लाइट है उसकी जो स्पीड है, जो स्टैंडर्ड है, जो हमने फिजिक्स में पढ़ा है, तो उसकी जो स्पीड की जो वैल्यू है वो आपका थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। तो ये क्वेश्चन जो आपका DRDO में प्रीवियस ईयर से पूछा जा चुका है। तो क्वेश्चन को अच्छे से समझ लीजिए कि what is the speed of the light. तो लाइट की जो स्पीड है वो, वो कितनी होती है। तो आपको वहाँ पर और भी मल्टीपल ऑप्शन होंगे, जैसे आपका थ्री इंटू टेन की पावर एट किलोमीटर पर सेकेंड, या फिर आपका थ्री इंटू टेन एट की पावर टेन की पावर एट सेंटीमीटर पर सेकेंड, या फिर आपका थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, या फिर आपका थ्री इंटू टेन एट की टेन की पावर एट और आपका जो है सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो आपको ध्यान रखना है जो स्टैंडर्ड जो और हमारा जो वैल्यू है स्पीड ऑफ द लाइट की, वो है हमारी थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ओके, तो अब हम सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जो सेकंड क्वेश्चन हमारा है वो है आपका सेकंड क्वेश्चन हमारा spermology is the study of. तो स्पर्मोलॉजी जो है एक्चुअली देखा जाए तो ये हमारा जो है आपका बॉटनी या फिर बायोलॉजिकल क्वेश्चन है हमारा। तो इसमें पूछा कि spermology is the study of. तो इसमें अगर हम देखें जो स्पर्मोलॉजी हम करते हैं वो हम किस स्पर्मोलॉजी में किस उसकी स्टडी करते हैं, किस प्रोडक्ट की या किस पार्ट की या किस मटेरियल की हम किसकी स्टडी करते हैं। तो इसमें ऑप्शन आपका है ये एक्चुअल में बॉटनी या फिर आपका कह सकते हैं आपका जो बायोलॉजी का जो एक क्वेश्चन है आपका। तो इसमें जो इसका ऑप्शन आपको जो इसमें मिलेंगे, आपको ऑप्शन मिल सकते हैं इसका, जैसे आपका फ्रूट सेकंड ऑप्शन आपको मिल सकता है इसके अंदर आपका क्या नाम है, आ, इसमें आपको सीड्स, थर्ड ऑप्शन मिल सकता है आपको पोलन ग्रेन, ठीक है ना, पोलन ग्रेन भी आपको ऑप्शन मिल सकता है इसमें। और फोर्थ ऑप्शन इसमें आपका और भी कुछ हो सकता है, आ, कुछ भी आप ले लीजिए, या नन ऑफ दीज हम ले लेते हैं इसके अंदर, ठीक है, नन ऑफ दीज। तो अगर हम देखें स्पर्मोलॉजी में जो हम स्टडी करते हैं, हम उसमें स्टडी करते हैं सीड्स की, जो बीज हैं हम उनकी स्टडी करते हैं, बीजों के बारे में उनकी इंफॉर्मेशन निकालना, उनकी कंपोजिशंस को पता करना, जो भी है वो सारा का सारा जो है हम आपका स्पर्मोलॉजी के अंदर करते हैं। तो स्पर्मोलॉजी में जो स्टडी करते हैं सीड्स की जो है हम स्टडी करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका है आपका सीड्स, ठीक है। तो spermology is the study of, तो आपका इसमें आएगा सीड्स। ओके ओके एवरीवन, तो अब हम लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है वो आपका है इसमें Which of the following is the composition of bronze alloy. ठीक है, तो क्वेश्चन जो है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि which of the following is the composition of bronze alloy. तो ब्रॉन्ज एलॉय का जो है वो कंपोजिशन क्या है, मतलब ब्रॉन्ज एलॉय किस किस कंपोजिशन से और कौन कौन से एलॉय से जो मिलके बना है। तो इसमें आपको ऑप्शन तो काफी सारे मिल सकते हैं। अगर हम ऑप्शंस की बात करें इसमें, तो इसमें आपको जैसे मिल जाएगा लेड एंड टिन, ठीक है ना। और सेकंड ऑप्शन अगर हम देखें तो इसमें हो सकता है आपका टिन एंड ब्रास, ठीक है। थर्ड ऑप्शन ले सकते हैं इसमें हम कॉपर एंड टिन, ठीक है। और फोर्थ ऑप्शन हम ले लेते हैं इसमें none of these, none of these, ठीक है। तो हम इसमें चार ऑप्शन जो है हमने ले लिया। इसमें आपका एक तो लेड एंड टिन ले लिया, टिन एंड ब्रास ले लिया, कॉपर एंड टिन ले लिया, और आपका इसमें से कोई भी नहीं, नन ऑफ दिस हमने इसमें ले लिया। तो इसका जो राइट आंसर है, जो हमारा ब्रॉन्ज एलॉय है, वो जो दो एलॉय हैं, जो दो उनसे मिलके बना है, वो कौन कौन सी हमारा, तो इसका राइट आंसर होगा कॉपर एंड टिन। तो हमारा जो आपका ब्रास, जो आपका ब्रॉन्ज एलॉय जो बनता है वो हमारा कॉपर एंड टिन के कंपोजिशन से तैयार किया जाता है। तो right answer is copper and tin. तो इन दोनों कंपोजिशन से जो है हम ब्रॉन्ज एलॉय को जो है प्रिपेयर करते हैं। ओके, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके students, अब हम लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जो अगला क्वेश्चन है वो होगा हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर जो हमारा होगा वो होगा हमारा आ, एक मिनट, हाँ, क्वेश्चन नंबर फोर जो है हमारा होगा which of the following is the composition of glass. ठीक है, तो उसमें हम ऑप्शन ले सकते हैं, वैसे सीधा आंसर बता सकता हूँ, लेकिन तो ऑप्शन हम ले लेते हैं। इसमें हम ले लेते हैं आपका डायमंड ले लेते हैं, ठीक है। सेकंड ऑप्शन से हम लेड ले लेते हैं, और थर्ड ऑप्शन इसमें हम सिलिका ले लेते हैं, और फोर्थ ऑप्शन जो है हम इसमें वो नन ऑफ these, ठीक है, नन ऑफ दीज हम ले लेते हैं। तो which of the following is the composition of glass, तो ग्लास का कंपोजिशन पूछ रहा है कि ग्लास जो हम किस उससे बनाते हैं, आ, कौन सा मटेरियल हम यूज करते हैं ग्लास को बनाने के लिए। तो कंपोजिशन है वो बताना। सपोज हमने एग्जांपल ले लिए, हमने इसमें ऑप्शन ले लिए, एग्जांपल नहीं सॉरी ऑप्शन लिए हमने, जैसे हमने लिया कि डायमंड ले लिया और आपका लेड ले लिया, नंबर थर्ड आपका सिलिका और नंबर फोर नन ऑफ दीज। तो हम जो ग्लास जो हम प्रिपेयर करते हैं तो glass is composition of silica, ठीक है ना। तो राइट आंसर इज सी। तो सिलिका के उससे जो हम ग्लास को प्रिपेयर करते हैं। तो which of the following is the composition of glasses, तो right answer is silica. Okay, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके स्टूडेंट्स, तो अब हम लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो है हमारा आपका इसमें which of the following is the best conductor. तो ऑप्शन इसमें हम ले लेते हैं आपका ब्रॉन्ज, ठीक है, आ, दूसरा ले लेते हैं इसमें आपका सिल्वर, तीसरा ले लेते हैं इसमें हम आपका गोल्ड, ठीक है, चौथा ले लेते हैं इसमें आपका लेड। तो ऑप्शन जो है हमने आपको दे दिए इसमें। तो इसमें क्वेश्चन पूछा which of the following is the best conductor, इनमें से जो है कौन सा जो है आपका बेस्ट कंडक्टर है। तो इसमें आपका ब्रॉन्ज है, गोल्ड है, सिल्वर है, लेड है। तो इसमें जो बेस्ट कंडक्टर जो है वो है हमारा इसमें आपका सिल्वर। तो इनके कंपैरिजन में देखा जाए तो ब्रॉन्ज, गोल्ड और लेड के कंपैरिजन में जो हमारा बेस्ट कंडक्टर है वो हमारा आपका सिल्वर होगा इसमें, ठीक है। तो ध्यान रखना इस चीज का। ब्रॉन्ज भी बेस्ट कंडक्टर नहीं है, गोल्ड भी नहीं है आपका और लेड भी नहीं है। तो सिल्वर जो है वो आपका इसमें जो है बेस्ट कंडक्टर होगा। ओके, तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका ये आपका सिल्वर। तो ऑप्शन तो आगे पीछे हो सकते हैं कि ए बी सी डी हो सकता है कि यहाँ सिल्वर मैंने बी में रखा है, एग्जाम में जो है सिल्वर आपका डी में आ जाए, हो सकता है ए में आ जाए, सी में आ जाए। तो आपको नाम याद रखना है कि जो बेस्ट कंडक्टर है हमारा ओवरऑल सभी एक कंडीशंस के अकॉर्डिंग सबसे बेस्ट कंडक्टर जो हमारा रहेगा हीट के, मेल्टिंग, बॉइलिंग पॉइंट, हर किसी के कंपैरिजन में, तो वो हमारा उसमें जो आपका silver is the best conductor है हमारा हीट के हीट के केस में भी, आपका जो एफिशिएंसी के केस में भी, मेल्टिंग और आपका बॉइलिंग के केस में भी, तो हमारा जो बेस्ट कंडक्टर है वो हमारा इसमें सिल्वर है। ओके, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम ले रहे हैं वो हम फिजिक्स से ले रहे हैं और वो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा आ work depend on, जो वर्क है वो किस पे डिपेंड करता है आपका। पहला आपका ले लीजिए, इसमें आप स्पीड ले लीजिए, सेकंड जो इसमें आप पावर ले लीजिए, और थर्ड ऑप्शन जो इसमें हम ले लेते हैं आपका फोर्स, और फोर्थ ऑप्शन जो हम ले लेते हैं आपका ऑल ऑफ दीज। ठीक है, तो हमने इसमें जो है चार ऑप्शन ले ले। तो वर्क जो है वो किस पे डिपेंड करता है, तो वर्क जो है वो डिपेंड करता है आपका फोर्स के ऊपर, क्योंकि फोर्स जब होगी तभी जो है हमारा कुछ ना कुछ वर्क डन होगा। पावर भी फोर्स से ही आएगी, स्पीड भी जो है फोर्स से ही आएगी, तो वर्क जो भी होगा वो डिपेंड करता है आपका फोर्स के ऊपर। तो राइट आंसर इज आपका जो है होगा इसमें फोर्स। मैं ऑप्शन को, ऑप्शन तो मैंने सी लिया है, तो ऑप्शन कोई भी हो सकता है, मैं फिर वो बात कर रहा हूँ, लेकिन जो आंसर है वो आपका work depend on force. Power और स्पीड भी जो है वो फोर्स के कारण ही ये जनरेट होती हैं, तो इसीलिए जो है हमारा जो वर्क डन है वो डिपेंड करता है फोर्स के ऊपर। ओके, तो this is a question number 6। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। ओके स्टूडेंट्स, अब हम लेते हैं क्वेश्चन नंबर 7 जो कि आपका केमिस्ट्री से है। तो क्वेश्चन नंबर 7 आपका है इसमें, how many electrons, how many electrons can be present in L shell. ठीक है, तो क्वेश्चन आपका हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स, इसमें मैं ठीक कर देता हूँ आपका इसमें, तो how many electrons can be present in L shell. तो एल शेल में जो कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो इसमें हम ऑप्शन ले लेते हैं पहले ए बी सी डी। तो हम मान लेते हैं इसमें, टू है आपका, 4 है, 6 है, 8 है। तो इसमें आपके how many electrons can be present in L shell, तो ये केमिस्ट्री से क्वेश्चन लिया गया आपका। तो एल शेल में जो कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो ऑप्शन आपको 2 4 6 8 दिया है। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे जो एल शेल है हमारी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के अकॉर्डिंग जो एल शेल है हमारी ऑर्बिट के जो एल ऑर्बिट है उसमें जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं हमारे पास वो होते हैं 8 इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो हैं हमारी एल शेल में जो होते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के उसमें, तो उसमें हम देखेंगे हमारा जिसमें 8 इलेक्ट्रॉन उसमें होते हैं। तो राइट आंसर इज 8। ओके, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 8। ओके एवरीवन, जो क्वेश्चन नंबर 8 मैंने लिया है वो लिया है आपका बायोलॉजी से, जो कि ceptam के एग्जाम में जो है TIER-1 में पूछा जा चुका है। वो क्वेश्चन है आपका what is the scientific name of vitamin C. तो विटामिन सी का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है, तो ऑप्शन जो मैंने लिखे हैं वो आपको बता रहा हूँ। एस्कॉर्बिक एसिड हो गया, सिट्रिक एसिड हो गया आपका, और थर्ड आपका रिबोफ्लेविन हो गया, और आपका पैराडॉक्सिन आपका जो आपका फोर्थ ऑप्शन हो गया। तो इसमें जो साइंटिफिक नेम है विटामिन सी का वो आपका एस्कॉर्बिक एसिड। ठीक है, तो दिस इज राइट आंसर, आप इस नाम याद कर लेना। तो विटामिन सी का जो साइंटिफिक नेम है वो आपका एस्कॉर्बिक एसिड है। ओके, तो इसको आपको याद रखना है। तो ये क्वेश्चन बायोलॉजी से लिया गया था ceptam के TIER-1 के एग्जाम में। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9।
ओके एवरीवन, जो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमने लिया है क्वेश्चन नंबर 9, वो हमने लिया आपका फिजिक्स से और बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है जो कि पूछा गया था, अ, ceptam के एग्जाम में। तो उसमें था if an object mass is 50 KG then its mass at the earth centre. तो इससे पूछा था कि जो हमारा कोई ऑब्जेक्ट है उसका जो मास जो 50 केजी दिया हुआ है तो अर्थ के सेंटर पे उसका मास कितना होगा। ध्यान रखना मास की बात हो रही है, तो जो मास है वो सेम ही रहेगा। अर्थ के सेंटर पे अगर किसी ऑब्जेक्ट के मास की बात कर रहे हैं तो अर्थ के सेंटर पे जो उसका मास वही रहेगा जो उस ऑब्जेक्ट का मास है। तो ये होगा हमारा आपका 50 केजी ही रहेगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो अर्थ के सेंटर पे जो भी ऑब्जेक्ट है उसका जो मास है वो सेम रहेगा। तो यहाँ 50 केजी मास दिया हुआ है तो यहाँ पर जो आंसर वो भी आपका 50 केजी ही रहेगा। ओके, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 9 था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ जो कि लास्ट क्वेश्चन होगा। ओके ओके एवरीवन, तो जो लास्ट क्वेश्चन है वो हमने जनरल नॉलेज से लिया है और जो कि प्रीवियस ईयर्स में ceptam TIER-1 के एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो वो क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन मैंने थोड़ा पहले लिख लिया था, जिससे कि जो है आपको क्वेश्चन लिखने की वजह से जो फिर वीडियो ज़्यादा लेंथी ना बने। तो क्वेश्चन है आपका जो पूछा गया था, Virat Kohli received Rajiv Rajiv Gandhi Khel Ratna award from POI on. तो जो को विराट कोहली को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड पीओआई के द्वारा किस डेट को जो है दिया गया था, तो वो डेट आपके सामने दी गई है, जैसे आपका twenty fifth October 2019, twenty fifth September 2020, twenty fifth November 2018 और ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर 2018। तो पीओआई के द्वारा जो है जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो विराट कोहली को दिया गया था वो आपका ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर 2018 या 25 सितंबर 2018 को जो है विराट कोहली को जो है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड पीओआई के द्वारा दिया गया था। तो ये इसका जो है राइट आंसर है ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर 2018। तो आज के टोटल जो है 10 क्वेश्चंस मैंने आपको कराए, जिसमें कि कुछ क्वेश्चन फिजिक्स से थे, कुछ क्वेश्चन आपका जो है केमिस्ट्री से थे, कुछ क्वेश्चन आपका बायोलॉजी से थे और लास्ट क्वेश्चन था जो आपका जनरल नॉलेज से था। तो ये सभी क्वेश्चन जो हैं ceptam TIER-1 के एग्जाम्स में प्रीवियस ईयर से पूछे जा चुके हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें कि हम और जो क्वेश्चंस हैं उनको अच्छे से प्रिपेयर करेंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी जो है मेरे चैनल को जो है लाइक करें, चैनल को जो है शेयर करें और वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में और कुछ नए क्वेश्चंस के साथ में। Okay, thank you.